गुड मॉर्निंग दोस्तों नए ब्लोक में आपका स्वागत है लास्ट ब्लोक हमने यहीं पे एंड किया दा अब मेरे पीछे विदान सबा देख रहे हैं राजस्तान विदान सबा मैं आपको दिखा देता हूँ इधर से देखे राजस्तान विदान सबा यहीं पे हमने हमार बिड़ला मंदिर जाने वाले हैं जयपूर का एक फैमस जगह है एक फैमस मंदिर जो वाइट मारबल से बना हुआ बहुत ही इस्यांदार मंदिर वहां तक हम जाएंगे और पूरा रस्ता हम देखेंगे समझेंगे जयपूर को तो आप पने रहें वीडियो के अंदर और पू यह राजस्तान विदान सबा और यह इसके आगे का मैन रोड और यह आप जो देख पारें यह यह नमबर एक है विदान सबागा उतर पुर्वी गेड और यह इस तरफ हम देखें तो यह पुरा रोड चलता हुआ रोड तो इस रोड पे हम आगे चलते हैं आईए चुरू करत हैं यह आगे चलते ही एक कारियाले नगर निगम का मालुए नगर जोन का नगर निगम का कारियाले हैं विदान सबा की बिल्कुल पास में और यह सामने का आगे का रोड आईए और आगे चलते हैं और यह यह आपर IBS होस्पिटल इंडो वेस्टर्न ब्रेन एंड स्पाइन hospital IBS hospital है और इधर Jain ENT hospital है दोनों पास पास में बड़े hospital है जेपुर के और यह इस road का view है आईए और आगे चलते हैं आगे चलते हैं यह T junction आ जाता है और इस T junction से में इधर left side में चलना है जो traffic चल रहा है ती से left गुमते ही यह व्यू है और यह यहां पर टपरी केफे है और यह यहां पर जेपुर Heart Institute जेपुर Heart Hospital है इधर गुमते ही अंदर और यह यहां का व्यू है और यह आपके सामने लोटस बना हुआ है जवेलरी का दुकान है यह शोरूम है और यह यह यहां पट्टी जंक्शन है तो यहां से हम लेप साइड में गुमेंगे आप देखने इसको मोती लाल के नाम से यह है मोती लाल रावर्स मोती संस जवेलर्स आए आगे चलते हैं और यह यहां पर अगर निगम ग्रेटर लेपुर का कारियल है और यह सामने का पूरा व्यू है यह इदर मोती लाल के बिलकुल पास में ही पारियल है आए और आगे चलते हैं यह नगर निगम का दूसरा गेट और यह सामने का पूरा व्यू यहां का अगर आगे चलते हैं यह स्वाइमान सिंग स्टेडियम का गेट जो टॉंक रोड की तरफ खुलता है उसका व्यू है और यह यहां पर द्रोनाचार्या का स्टेचू लगा हुआ है और यह यहां का विवू यह द्रोनाचार्या के स्टेचू यह पास में ही बना हुआ छोटा सा पारक्ट और सामने यह मैन रोड टॉंक रोड और यह खेल को दर्शाते हैब्श्चू बने हुए कबड़ी का सफरंग का होगी का किर्केट का यह सब यहां कर इस टेट आपकी सामने दिखें और यह सामने मैन रोड से द्रोनाचारिय का इस टेट शुप ऐसा दिखता है और यह सामने का व्यूद पूरा रोयल लुक और यह बड़ी रोड और यह से सिद्धा निकलते हैं तो नाहरंशी सरकिन और यज लेप में पोन मैं ऑगे से तो आज में रोड आता है यह पूर अगे और यह पास में स्टेडियम का दिवार है। आए और आगे की और यह पर यह इस सरकिन को फूरा व्यूद और यह रामबाग सरकिल का पूरा व्यू है और यह सामने आपकी स्क्रीन पर एसे जैन सुबोध कोलेज इसी रामबाग सरकिल के उपर ही और इधर आप देखेंगे तो यह रामबाग सरकिल की तरफ कुछ पाल की नुमा बना हुआ है यह राजा की सान को दर्साता है जिसमें गोड़े हाथी सब कुछ है पीजी ज्वेलर इसी सरकिल रामबाग सरकिल के उपर यह ज्वेलर का स्योरूम है और आगे इसी रोड पे हम आगे बढ़ने वाले हैं SSJN शुबोध पीजी महिला माविदाले आगे निकलते ही सर्किल से रामबाग से ये महिला कॉलेज पीजी माविदाले और ये यहां का व्यूद तो और आई हुए आई है और आगे दखें अभी बारिस आई है तो पुरा रोडों पे पाने बहरा है ये पीजी महिला माविदाले के साथ ही सुबोध पब्लिक स्कूल उसी के पास में ही ये स्कूल है आप देखें इसको पीछे उदर पीजी महिला महाविदा ने था और ये स्कूल है और ये सामने का पूरा व्यू है और ये वोस्टिटर सब्सक्राइब करते हैं एक नमर गेट ये और आगे बढ़ते देखते हैं ये अमर्जेंसी का गेट नमर डो अगे उदर गेट नमर टीन ये इंट्री के दिए और वो एकजिट के दिए अमर्जेंसी से और ये होस्पितल स्टी मेंग बिल्डिंग और ये सामने का पूरा व्यूव यह हम पर पुन पॉर्म संतोगबा दूरलब जी मेमोरियन होस्पितल और यह इंट्रि आपर महिंग यह इंग बिल्टिंग में जाने की पाफी बड़ा होस्पितल दूरलब जी होस्पितल जिसे हम बोलते हैं यह पर और यह यह कर सामने का भी तूड़लप जी के पास ये राष्टान स्टेट वेर हाउसिंग कोर्पोरेशन ये हैड ओपिस गवर्मेंट का ये एक इपार्टमेंट ये सामने का भी और ये यहां पर जेडिये डेपूर विकास प्राधिकरा जेपूर डेवलोप्मेंट प्रोथी अथोर्टिका ओपिस जे काफी मैंद ओपिस जेपूर का डेवलोप्मेंट के लिए और ये सामने का भी और ये जेडिये का बिड़ला मंदिर साइड से व्यू जो मैंद प्रेंट व्यू है काफी बड़ा बिल्डिंग है और ये सामने ट्राफिक पूरा इस सिगनल पे और ये जेडिये का सिगनल से लियावा वियू राम किसोर व्यास बवन और ये बवानी सिंग रोड और ये सामने बड़ा रोड यापन सिंग्नर और ये मोति दुंगरी और ये सामने आपको बिडला मंदिर कि वह थी श्यांदार वाइड मार्बल से बना हुआ बिडला मंदिर ये यहां का पूरा वियू तो दोस्तों इस वीडियो को यही तक रखते हैं आप अपना कमेंट करके जरूर बताएं और लाइक जरूर कर दे और यहां तक आपने वीडियो देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे अगले वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे तब तक आप अपना और अपनों का ध्यान रखें जय हीन जय भारत